ये सुंदर गणेश जी का वॉल हैंगिंग जो आप देख रहे हैं, इसे मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनाया है। Hello everyone, welcome back to Anu's academy. Wall hanging बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ओवल शेप का स्टील का डिब्बा लिया है। अब इसे हम ग्रीस कर लेंगे। यहाँ मैंने मूंगफली का तेल यूज़ किया है, लेकिन सोयाबीन या सनफ्लावर ऑयल भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद POP पाउडर में पानी मिलाकर घोल तैयार कर लेंगे। इसे ग्रीस किए गए डिब्बे में डालेंगे और सूखने के लिए रख देंगे। दो तीन दिन बाद जब POP अच्छे से सूख जाए तब बेस बाहर निकालें। अब यहाँ पहला बेस आसानी से निकल गया है, लेकिन हमारा दूसरा बेस टूट गया। अब ये वेस्ट हो चुका है। इस वेस्ट को हम चॉक के रूप में यूज़ कर सकते हैं। मैंने बच्चों के लिए अमेज़ोन से ब्लैक बोर्ड शीट मंगाई है, जिसे हम दीवार पर आसानी से स्टिक कर सकते हैं। बच्चों को इस पर लिखना काफ़ी अच्छा लगता है। ये POP के टुकड़े का अब चॉक के रूप में उपयोग कर सकते हैं। अब इस बेस को सैंड पेपर से हम अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। इसके बाद acrylic colour से कलर कर लेंगे। सबसे पहले मैंने बेस को पिंक कलर किया था, लेकिन ये अच्छा नहीं लगा, इसलिए फिर रेड कलर कर लिया। पेन से गणेश जी का ड्राइंग किया है ताकि पेंटिंग करने में आसानी हो सके। अब देखिए, POP से बना क्राफ्ट थोड़ा नाजुक होता है, ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होता, लेकिन अगर आप POP के क्राफ्ट को कांच के शोकेस में रखेंगे तो ये कई सालों तक अच्छा ही रहेगा। ये मेरा एक्सपीरियंस है। आज हमने जो Diy बनाया है, इसके पीछे लेस लगाकर अगर हम वॉल पर लगाते हैं तो ज़्यादा चांसेस है कि ये हवा आने से गिरकर टूट जाएगा, इसलिए इसे शोकेस में रखना ही ठीक रहेगा ताकि हमारी मेहनत बेकार ना जाए। और एक बात बताना चाहूँगी कि POP craft के मुकाबले वॉल पुट्टी से बनाया गया क्राफ्ट ज़्यादा ड्यूरेबल होता है। क्राफ्ट बनाने में भी आसानी होती है और वॉल पुट्टी की बाइंडिंग प्रॉपर्टी भी अच्छी होती है, जिससे हम अच्छा क्राफ्ट बना सकते हैं। मुझे वॉल पुट्टी नहीं मिला, इसलिए मैं Diy बनाने के लिए POP यूज़ करती हूँ। आप चाहे तो वॉल पुट्टी खरीद सकते हैं। यहाँ हमारा Diy बन चुका है और लास्ट में हम इसे वार्निश लगाएंगे। मिलते हैं नए डिज़ाइन आइडियाज़ के साथ। धन्यवाद।